Hello students, welcome to GEOMETRY DEFENCE ACADEMY। तो सुपर जीके एमसीक्यू सीरीज में आज हम करेंगे सेट नंबर 14। चौदहवां सेट नंबर है भाई। मिलिट्री स्कूल का एग्जाम 17 दिसंबर को है, कक्षा 6 और कक्षा 9। sainik school का 21 जनवरी 6 और 9, और यूपी sainik school का एग्जाम है 24 दिसंबर 6 और 9। और तीनों ही एग्जाम में कक्षा 6 या कक्षा 9 में गर्ल्स भी अपीयर हो रहे हैं, बॉयज भी अपीयर हो रहे हैं। ठीक है, अब ये बिल्कुल हो गया भाई। अब नाइन्थ में भी गर्ल्स अपीयर हो रहे हैं, sainik school में, सब में। ठीक, ये आप एक तो बात आपको ध्यान रखनी है। दूसरा, दूसरा देखो, आ, ये जो सीरीज चल रही है ये 14 सेट है। इसमें देखो एग्जाम में क्या होता है बच्चों, एग्जाम में 30 क्वेश्चन मान के चलो, कोई जीके है, कोई जीके का एग्जाम है, उसमें 50 क्वेश्चन आने हैं, तो उसमें क्या होता है 30 क्वेश्चन तो आते हैं प्रीवियस ईयर से, जो प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन है वहां से मिलके 20 क्वेश्चन एग्जामिनर बिल्कुल नए देता है। तो मेरा टारगेट क्या है, मेरा टारगेट है इन 20 क्वेश्चंस को कवर करना, क्योंकि 30 क्वेश्चंस तो बच्चे कवर कर लेंगे, उसको तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इन 20 क्वेश्चन को कराने के लिए बड़ी मशक्कत होती है। बड़े एक्सपर्ट टीचर्स जो बिल्कुल प्रीवियस ईयर्स का अध्ययन करते लगातार अवेलेबल रहते हैं, वो ही इनको करा सकते हैं। ठीक है, तो मेरा टारगेट आपसे ये है, मेरा निवेदन ये है, उठा के कहीं से भी आप जीके मत पढ़ लेना, पता चला वो क्वेश्चंस के जीके किसी एसएससी के एग्जाम में या नॉर्मल एग्जाम में आ गए और यहाँ पे उनसे एक भी क्वेश्चन नहीं आया। ये ऐसा अक्सर होता है। आप कहीं से भी जीके पढ़ लिया, जीके, जीके का मतलब ये नहीं होता कि भाई जीके हर एग्जाम की जीके सेम है। मिलिट्री स्कूल, sainik school, यूपी sainik school की जीके अलग है, और अगर, अ, जो गवर्नमेंट जॉब वाले एग्जाम है उनकी अलग है। तो आपको ये सावधानी आपको बरतनी है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, जो बच्चे देखो तैयारी कर रहे हैं RMS सैनिक, यूपी सैनिक, तो वीडियो कोर्स लाइव क्लास, ये हमारी स्टडी किट है, इसको अवेल कर लीजिए। अभी 50% डिस्काउंट पे अवेलेबल है, 50% डिस्काउंट पे अवेलेबल है। इसमें अगर मैं सैंपल पेपर तो नहीं आपको मिलेगा, सैंपल पेपर के लिए तो अलग बुकिंग है, लेकिन बाकी ये सारा मटेरियल आपको लगभग ढाई हज़ार रुपये में अभी अवेलेबल है टिल एग्जाम, ढाई हज़ार में। तो आप इसको अवेल कर लीजिए, 50% डिस्काउंट बहुत बड़ा डिस्काउंट होता है, इसको ले लो आप। ठीक है, मतलब ढाई हज़ार में आपकी सारी समस्या खत्म हो जाएगी। चलिए आज का question number 1, who is credited with the discovery of x-ray? X-ray की खोज किसने करी, डिस्कवर किसने किया एक्सरे का? तो कौन है भाई आपका? W C Roentgen. W C Roentgen, ये is the right answer. German physics, तो ये कौन से फिजिशियन है, फिजिक्स, फिजिस्ट हैं। कौन है? फिजिस्ट हैं। और ध्यान रखना भाई, इनको जो नोबेल प्राइज मिले थे, नोबेल प्राइज मिलते हैं अलग अलग फील्ड में, लिटरेचर में मिलता है, साइंस में मिलता है, फिजिक्स केमिस्ट्री में मिलता है। ठीक है, तो जो पहला फिजिक्स का नोबेल प्राइज है वो इन्हीं को मिला 1901 में। 1901 से नोबेल प्राइज की शुरुआत हुई और फिजिक्स का, भौतिकी का पहला जो, अ, नोबेल प्राइज मिला वो इन्हीं को मिला, और एक्सरे के डिस्कवरी के लिए। क्लियर। थॉमस एडिसन, इन्होंने बल्ब का इसको आविष्कार किया। मैरी क्यूरी ने रेडियम पोलोनियम की खोज करी। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, where is the headquarter of food and agriculture organisation. ध्यान रखना यूनाइटेड नेशन की एजेंसीज है, पंद्रह प्लस एजेंसी है, इनसे क्वेश्चन बनता है। तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर मुख्यालय कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर है भाई रोम, रोम। और ये रोम, और ध्यान रखना है फूड एंड एग्रीकल्चर, एक तो है फूड एंड एफएओ और एक है W F P world food programme, और दोनों का हेडक्वार्टर यहाँ पे है। ठीक है, क्लियर। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन दोनों का हेडक्वार्टर यहाँ पे है। ठीक, जेनेवा में बहुत सारे हेडक्वार्टर हैं, जैसे डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर यहाँ पे है, डब्ल्यू टी ओ का हेडक्वार्टर यहाँ पे है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर यहाँ पे है। तीन तो मैं यही बता रहा हूँ, इसके अलावा में बहुत सारे हेडक्वार्टर है, तो इसका आपको ध्यान रखना है। ठीक, पेरिस में, पेरिस में किसका हेडक्वार्टर सबसे इंपॉर्टेंट है? यूनेस्को। ठीक है, ये इसका। और न्यूयॉर्क में, न्यूयॉर्क में यूनिसेफ, यूनिसेफ। ठीक है, United Nation Children Fund, United Nation Educational Scientific Cultural Organisation, UNESCO. ठीक है भाई, इनके हेडक्वार्टर को थोड़ा अच्छे से याद कर लो, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन श्योर श्योर आता है आपका। To respect national flag, flag and national anthem. देखो राष्ट्रगान और राष्ट्रीय जो ध्वज है उसके, उसके सम्मान करना हमारे किसके अंदर आता है? देखिए हाँ भाई, ये, ये बिल्कुल सभी नागरिक को, सभी सिटीजन को हमारे राष्ट्रगान और राष्ट्रीय फ्लैग उसका, उसका सम्मान करना चाहिए। तो ये किसके अंतर्गत आता है? ये फंडामेंटल राइट के, directive principle of state policy, fundamental duty या ऑल ऑफ the above. तो इसका राइट आंसर क्या है भाई? ये हमारा मौलिक कर्तव्य है, ये एक फंडामेंटल ड्यूटी है, ये एक फंडामेंटल ड्यूटी है। फंडामेंटल ड्यूटी कितनी है टोटल? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्यारह। टोटल कितनी फंडामेंटल ड्यूटीज है? ग्यारह। फंडामेंटल राइट कितने हैं भाई? छह। ठीक है, फंडामेंटल राइट कितने हैं? छह। Directive principle of state policy ये क्या होता है? देखो जब सरकार, जब सरकार, जब सरकार लोगों की सोशल स्कीम चलाती है, जो लोगों की, जैसे मान के चलो आयुष्मान भारत है, फ्री में इलाज होगा सबका, तो ये क्या है? Directive principle of state policy. सभी को पानी, साफ पानी मिलेगा, साफ पानी, तो ये किसके अंतर्गत आएगा? Directive principle of state policy. मतलब कुछ सरकार के कुछ ऐसे काम जो समाज के कमजोर वर्ग के लोगों को का उनको फायदा हो, उनको सारी सुविधाएं मिले। ठीक है, चलें आगे चलते हैं भाई। इसका राइट आंसर कौन सा होगा? Option number C. Production of fertiliser is related to which revolution? उर्वरक का उत्पाद किस क्रांति से संबंध है? क्या वो ब्लैक रिवोल्यूशन है, ब्लू है, ग्रे है, ग्रीन है? तो देखो उसका राइट आंसर क्या हो गया, वो आपका ग्रे रिवोल्यूशन है। ठीक है, फर्टिलाइजर का प्रोडक्शन किससे संबंध है? ग्रे रिवोल्यूशन से। ब्लू रिवोल्यूशन में कौन सा हो गया भाई? ब्लू रिवोल्यूशन, रिवोल्यूशन में आपका एक्वाकल्चर, फिशरीज ये आ जाएगा। ग्रीन में कौन सा हो गया आपका? वीट, वीट राइस का प्रोडक्शन। ब्लैक में आपका कौन सा हो जाएगा? ब्लैक में आपका ऑयल पेट्रोलियम का प्रोडक्शन, ये आपका ब्लैक हो जाएगा। और यहाँ पे मैं एक क्वेश्चन आपको बताना चाहता हूँ, भारत में जो हरित क्रांति ग्रीन रिवॉल्यूशन के जनक है एम एस स्वामीनाथन, इनका अभी हाल ही में निधन हुआ था, तो आपको इसको ध्यान रखना है। मैं इस पे स्टार मार्क करके चल रहा हूँ, ये क्वेश्चन इसके आने के चांसेस है भाई, ठीक है। एम एस, एम एस स्वामीनाथन, इनका निधन हुआ था अभी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के 2023 में जो होने वाला एग्जाम है दिसंबर में और जनवरी में, इसमें इसके आने के चांसेस हैं। क्लियर। तो भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? एम एस स्वामीनाथन, इनका अभी निधन हुआ था। Who was the founder of Satyashodhak Samaj? Satyashodhak Samaj के फाउंडर कौन है? तो कौन थे? उसके संस्थापक थे ज्योतिराव फुले, ज्योतिराव फुले। क्लियर, ठीक है भाई। चलिए, और एशिया में पहला नोबेल प्राइज जीतने वाले कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर। पूरे एशिया में सबसे पहले व्यक्ति जिनको नोबेल प्राइज मिला तो वो कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर। लिटरेचर में मिला इनको, लेकिन पहले व्यक्ति थे। टेलीस्कोप की खोज किसने की? Who discovered telescope? तो टेलीस्कोप को किसने खोजा? गैलीलियो गैली ने। किसने? गैलीलियो गैली ने, ठीक है। ये अदर अदर जो पर्सन है वो भी जी मार्कोनी ने किसने किया? रेडियो का आविष्कार किया, ठीक है। आइजैक न्यूटन, इन्होंने ग्रेविटेशनल का, ग्रेविटेशन फोर्स का, लॉ ऑफ मोशन का। जे एल बेयर्ड ने इन्होंने टीवी के आविष्कार किया, टीवी का। देखो भाई बच्चों, आपको अगर अपने सिलेक्शन को 110% कंफर्म करना है तो आपको देने होंगे 10 महीने। कौन से, कब से कब तक? 1 मार्च से लेके और 31 दिसंबर तक हमारा सेशन रहता है। ये आपको सेशन देना होगा और आपको 110% सिलेक्शन मिलेगा। अभी सीट अपनी बुक कर लो, क्योंकि हमारे पास टोटल 100 सीट है। 70 हमारे बच्चे बाहर के आएंगे और 30 हमारे पास लोकल से बच्चे आएंगे। इस बार का जो हमारा सेशन रहेगा वो 100 सीट पे रहेगा और हमारा जो अकेडमी है अब तक 90% का रिजल्ट मेंटेन कर रहे हैं हम, 90% मिनिमम, ठीक है, क्लियर। तो आपको क्या करना है भाई, आपको सेवन आपका nine five two double eight two seven one two one इस नंबर पे डायल करके अपनी सीट को बुक कर लो। जिस बच्चे की डेट ऑफ बर्थ, कौन बच्चा नेक्स्ट ईयर के लिए एलिजिबल है, जिस बच्चे की डेट ऑफ बर्थ 1 अप्रैल 2013 से लेके 31 मार्च 2015, ये डेट ऑफ बर्थ अगर आपकी है तो वो कक्षा 6 का एंट्रेंस टेस्ट दे सकता है और कक्षा 9 के लिए भी आ सकते हैं। हम लोग सिलेक्शन करा के देंगे किसमें? यूपी sainik school में, मिलिट्री स्कूल में और सरकारी sainik school में। सरकारी सैनिक, हम प्राइवेट sainik school हमारी एकेडमी से कोई बच्चा सेलेक्ट नहीं करता, ये हमारा रूल है, क्लियर। क्योंकि जब आप एंट्रेंस करने आए हैं, जब आपने ठान लिया कि आपको भाई, अ, कोचिंग करके पेपर निकालना है, तो फिर प्राइवेट sainik school में कोई कारण नहीं बनता वहां से आपका निकालने का। चलिए, who was not the first recipient of Bharat Ratna? देखो भारत रत्न शुरुआत में 3 व्यक्तियों को मिला, उनमें से एक, इसमें से कौन सा एक नहीं है? सर्वपल्ली राधाकृष्णन बिल्कुल मिला, भारत के पहले वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है। टीचर्स डे, इनको बर्थडे को टीचर्स डे के रूप में मनाते हैं। सीवी रमन, इनको भी मिला, रमन इफेक्ट दिया इन्होंने, क्लियर। नेशनल साइंस डे इनके बर्थडे को मनाते हैं। मौलाना अबुल कलाम आजाद, ये नहीं, हालांकि इनके ये ये, ये पहले एजुकेशन मिनिस्टर है। 11 नवंबर नेशनल एजुकेशन डे बनाते हैं इनके बर्थडे को। और सी राजगोपालाचारी बिल्कुल ये मिला, ये भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल बने थे सी राजगोपालाचारी, राजा जी, ठीक है। तो राइट आंसर कौन सा हो गया भाई इसका? इसका राइट आंसर हो गया option number C, option number C इसका बिल्कुल सही जवाब है। राष्ट्रीय एजुकेशन, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस, नेशनल एजुकेशन डे हम कब मनाते हैं? तो मौलाना अबुल कलाम के मौलाना अबुल कलाम आजाद के बर्थडे को मनाते हैं हम नेशनल एजुकेशन डे, और वो हम मनाते हैं ग्यारह नवंबर को हर साल। देखो पाँच सितंबर national teachers day doctor Sarvepalli Radhakrishnan है, और ये नेशनल एजुकेशन डे है। ग्यारह जुलाई कब क्या मनाते हैं? वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, विश्व जनसंख्या दिवस। नौ जनवरी क्या है? नौ जनवरी है भाई आपका प्रवासी भारतीय दिवस। नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को महात्मा गांधी कहां से लौटे? दक्षिण अफ्रीका से लौटे। दस जनवरी को क्या है? वर्ल्ड हिंदी दिवस, विश्व हिंदी दिवस कब मनाते हैं? दस जनवरी। ठीक, चलें फंडामेंटल ड्यूटीज कितनी है भाई टोटल? अभी मैंने आपको बताया ग्यारह है। ये जो भारत का देखो संविधान है ना, जो हमारा संविधान है, उसमें बहुत सारी चीजों को बोरो किया गया है। कुछ चीजें अमेरिका से ले ली, कुछ चीजें हमने ब्रिटेन से ले ली, कुछ फ्रांस से ले ली, कुछ जापान से ले ली, इस तरह से। तो जो ये मौलिक कर्तव्य है इनको किस राष्ट्र के संविधान से लिया गया है? तो राइट आंसर क्या है? यूएसएसआर। यूएसएसआर जो अभी एट प्रेजेंट में रशिया है। पहले यूएसएसआर में बहुत सारे देश होते थे, लेकिन अब रशिया रह गया है, ठीक है, सब अलग हो गए, आपका डिसइंटीग्रेट हो गए, तो अब रशिया, तो यूएसएसआर से हमने लिया है फंडामेंटल ड्यूटीज। और कितनी है फंडामेंटल ड्यूटीज? ग्यारह। ठीक, यूएसए से क्या लिया है? यूएसए से लिया है हमने फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकार। यूके से जो हमारी लोकसभा राज्यसभा पार्लियामेंट है ये लिए। यहां से जो फ्रेटर्निटी, भाईचारा, लिबर्टी, फ्रीडम, ये से, ये कहां से आए हैं? फ्रांस से। ठीक, चलिए device used to measure blood pressure, रक्तचाप मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग होता है? तो राइट आंसर क्या है भाई आपका? वो है आपका स्पाइगोमैनोमीटर, स्पाइगोमैनोमीटर। ठीक है, तो ये उपकरण यूज होता है आपका ब्लड प्रेशर को। लेकिन अगर क्वेश्चन आ जाए हार्ट बीट को, हार्ट बीट इससे नपेगी, स्टेथोस्कोप से, इससे हार्ट बीट नपेगी, हार्ट बीट, ठीक है, और हार्ट बीट के साथ ये कंबाइन होके इससे नपता है आपका ब्लड प्रेशर। ठीक है, क्लियर। कायरोमीटर भी एक, कायरोमीटर भी एक क्या है? ये भी एक डिवाइस है, ये वेरी लो टेम्परेचर को मेजर करता है, वेरी लो टेम्परेचर। ठीक, चलिए देखिए आप तमाम तरह से तैयारी कर रहे होंगे बच्चे, लेकिन मैं आपको एक बात कहूंगा, आप कितनी भी तैयारी करते रहे, लेकिन आपको ये तो पता करना पड़ेगा कि आपका, आप चल भी रास्ते पे सही चल रहे हैं कि नहीं। वो कैसे जज हो, आपको कैसा पता चले, ये आप कैसे जज कर पाओगे कि आपकी तैयारी सही दिशा में है कि नहीं? ये सोचो, इस बात को ध्यान से सोचना कि आपको कैसे पता चले कि बिल्कुल आपकी तैयारी सही चल रही है या नहीं। मैं बताता हूं कैसे। सैंपल पेपर से, इनको मंगा लो। मंगाने के बाद पाँच का सेट मिलेगा, यहाँ से बुक हो जाएंगे, आपके घर आएंगे, आंसर की, ओ एम आर शीट सब कुछ आएगी और इनको अटेम्प्ट करना। अगर RMS में कक्षा छः में आपका स्कोर 120 आउट ऑफ 150 है तो आप बिल्कुल सही पाथ पे हैं। अगर sainik school में 250 आउट ऑफ 300 है तो आप बिल्कुल सही रास्ते पे हैं। अगर यूपी sainik school 150 अपॉन 200 है तो आप बिल्कुल सही रास्ते पे हैं। और अगर मैं नाइन्थ की बात करूं तो यहाँ पे RMS में 150 आउट ऑफ 200 है तो बिल्कुल आपकी तैयारी परफेक्ट है। अगर sainik school में 325 आउट ऑफ 400 है तो सही है, और यूपीएसएस में 110 अगर 200 है तो बिल्कुल सही है। और अगर इससे कम है तो आपको मेहनत करने की आवश्यकता है, इससे ज़्यादा है तो आप टॉपर की तरफ चल रहे हैं। ये ऐसे तरीका, ऐसे आप जज कर पाएंगे, ऐसा नहीं है ठीक है मनी मन एग्जाम में जाके चेक करेंगे। एग्जाम में आपने मान लिया चेक कर लिया और आप कम हैं तो क्या करोगे उसका, तो उसका क्या होगा, ठीक, तो उसका क्या होगा, तब दिक्कत में आप पड़ जाएंगे। तो अभी से आपको जज कर लेना है और इस, इस, इस नंबर पे डायल करके इसको अपनी बुकिंग को कंफर्म कर लीजिए। Thank you students.